हेलो दोस्तों मैं हूँ प्राइजस अभी का स्वाग करताओं के टो वैल के बिकूल फ्रेश वीडियो के अंदर बेटकॉण के हालविंग में कहीं न कहीं अगर बात करें तो 314 दिन का समया पर है गया कुछ गड़ी आगे कुछ गड़ी पीछी है सारी शेर डेफिनिटल आप है जितने केसे सारी चीज़ चल रही है तो क्या हमें बेटकॉण के अंदर को मोमेंटम भी ठंक से देखने को मिलेगा या फिर बेटकॉण डैड हो चुका है और आगे इसमें कुछ भी चीज़ें नहीं होने वाली है और सभी सवालों के जवाब आपको देने वाला हूं पर क्या रहने वाली है तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है चैनल को सब्सकाइब नहीं किया तुरंत कर दो तेरी किस बात की कैसे तरह के कंट्रीन आपको यहां पर मिलता रहेगा चली सबसे बहले बात करते हैं बिटकॉण के बार में तो जैसे मैंन अंदर हमें नए रिकॉड्स देखने को मिल रहे हैं यानि कि उसके अंदर आपको इंक्रीमेंट देखने को मिलता जा रहा है अगर हम लोग आपर बात करें तो आज की दर्ट में एक मिलियन ऐसे लोग हैं जो कही नहीं एक बिटकॉइन होल्ड करते हैं यानि कि पूरा एक और यहां पर अगर हम लोग कह सकते हैं तो जो पिशली हालविंग हुई थी 2020 के अंदर उसके बाद से यह जो फिकर हैं यह जो डिकलाइन हो रहा है जहां पर कि जो होड़ करते हैं उनकी यहां पर जो सप्लाइ वह बहुत जादा ही बढ़ती जा रही है अगर आप इस वाले प पता रहा था कि यहां पर जो थर्ड आलवीन कोई थी 2020 में उसके बिट्कॉण की सप्लाइ बहुत ज़्यदा मतलब कह सकते हैं होडलिंग की तरफ चली जहां पर कि ज्यादा लोग इसको होल्ड कर रहे हैं और सारी सप्लाइ जो है वह डिकलाइन होरी है यह सेम सप्लाइ हमे एक्सेंज से भी देखने को मिल रही है जहां पर कि 2018 के जो बॉटम था या 2020 के असपा से आप देखेंगे तो जो सप्लाइ है वह एक्सेंज से भी कम हुए अगर हम बिट्कॉण की आप बात करते हैं तो बिट्कॉण की जो टोटल सप्लाइ है वह हम सभी को पता है कि वह करें कहीं हम कह सकते हैं कि होल्ट पे चला गए जो कि लोगों की ऑलेट्स के अंदर है और जो एक्सेंजिस के उपर बचा हुआ पैसा भी हुआ आई ठीक अभी कि सप्लाइ का टैनीकर ट्विंटी परसें नहें जो की हम लोगों के लिए बिट्कॉण के अंदर सप्लाइ का बहुत बड़ा शौक का काम कर सकता है इसे के तोर पे अगर हम लोग बात करें तो हम बीटकॉट की जो पुरी पूरी पूरी परैराबॉलिक रईस दिखते आई हैं वह हमें आप जो देखने को मिली है वह इस बार भी कंटिन्य होगी और इस बार कि यह जो साइकिल हमें थे कि हल्विंग के आज तक Bitcoin थोड़ा सा momentum दे सकता है वो सारी चीज़ तो अभी हमें देखने को नहीं मिली है पर expectation हमारी यह है कि कम से कम Bitcoin 48-50,000 अपनी हल्विंग के आज पर सक price test करें इसके बाद यहां पर थोड़ा सा correction करें और फिर अपना एक parabolic run यहां पर start करें और यह ज अगले साल 2024 में लेकिन इतना यह नहीं अगर हम और भी charts के आप बात करते हैं जैसे बिटकॉन की तो हम लोग ने आप बात करें कि यह एक parabolic run इस तरह की से ले सकता है और इसका जो 2016 इससे बहुत जदा ना तक क्यों देखने को मिल रहा है अगर वह भी चीज़े हम तोड़ी समयने की कोशिश करें तो यहाँ पर आप एक chart और देख सकते हैं जिसमें कि आपको समझ आएगा कि किस तरह जो market है वहाँ पर basically work करता है तो अगर हम लोग यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं तो यहाँ पर इसका correlation DXY के साथ दिखाए गया है हलाकि CryptoCon ने यह पूरा की तक हमें सही देखने को मिला है और इस ताइम पर हम बात करें तो हमें यहाँ पर parabolic signal flash होता हुआ मिला है क्योंकि अगर आप DXY को देखे है तो अपने low criteria के अंदर आ चुका है और अगर हम लोग chart wise भी देखने के कोशिश है तो DXY कहीना कहीं drop होता हुआ हमें ज्यादा मिल र और यह trend basically आगर आप ध्यान से देखे तो 21 में start हुआ था जो कि अपरिल के असपास था यानि कि bitcoin ने भी उसके पहले अपना top लगा था और उसके पास से यह जो end हुआ यह लगपक October November के असपास हुए जहां पर कि हमें bitcoin का bottom लगता हुआ मिला था 15,000 के असपास में आप वो exactly bottom है की नहीं वो कह पाना तो सभी के लिए एकदम possible नहीं होता पर क्योंकि अभी market का structure shift हुआ है तो हम उसको ऐसा bottom consider करेंगे और इस ताम तक bitcoin का bottom लग जाता है उस consideration से भी हम उसको bottom की category में डाल सकते है डिक स्वाई की बात करें तो यहां पर हमें a designing triangle देखने को मिला है जिसको यहां पर कि आपको एक triangle मिला इसके बाद prices ने decline किया एक base बनाया और फिर prices अपने नए high की तरफ momentum start यहां पर कर चुगे थे अब यही चीज़ अगर हम लोग अपने chart में देखने तो देखने को मिल रहा है और क्योंकि जब इतना पूरा लिया था तो बिट्कॉन अपने bottom levels को टेस्ट कर चुका है और अब जब करेक्शन फेस की तरफ चला गया है या करेक्शन कर रहा है तो हम लोगों को बिट्कॉन के अंदर भी major momentum देखने को मिला है तो नवंबर दिसंबर से आप ध्यान से देखेंगे तो बिट्कॉन 15,000 से 30,000 की range तक अल्रेडी आ गया है और अभी अगर आपका DXY इस तरहे momentum देखें पूरा नीचे की तरफ आता है 94-95 की ranges में तो हम बिट्कॉन को 50K तक और assume कर सकते हैं कि बिट्कॉन अपना 50K के लिए यहां पर आ सकता है तो आप इसके डेफिनिट्ली जॉन कर सकते हैं हमारे इस टैक्निका लाने से स्कोर्स के अंदर जिसके अंदर सारी चाहिए आपको इंडेप्ट इटल में बताई जाती हैं यहां पर क्या चाहिए को सीख सकते हैं वीकली क्लास से सकते हैं और मुझसे अपनी जो सवाल है वो भी की यहां पर पूस सकते हैं और यह को से क्रिप्टो के लिए नहीं बलकि फॉरेक्स कमट्रीटे स्टाउक सभी जेगे वक करता है तो अगर एक मार्केट के अंदर मास्ट्री कर लेते हैं तो आप बाकी मार्केट के अंदर बीईसली वर्क यहां पर कर पाएंगे इस कोस्के जादिक जानके लिए आप मुझे से contact कर सकते हैं मेरी इस नीचे वीडियो के नीचे आपको लिंक डारिकली मिल जाएगी या फिर आप मुझे टेलीग्रम के उपर contact कर सकते हैं एक डिप्टो वाइल के उपर इन दोनों किलावा फिलाव में कोई और अलग address आप नहीं है बाकि कि हालविंग आएगी तो हालविंग के पहले भी कुछ ना कुछ एफक्स कुछ ना कुछ चीजे रहेंगी तो यहां पर बुल क्रिप्टो ने अपना एक चार्ड शेक है जहां पर कि जैसे मैं आपको बता है कि 2016 से मार्केट बहुत ज़दा रसेंबल कर रहा है तो अगर अगर इसे सेम वे को हम देखें तो बिट्कोइन के अंदर भी अभी के टाइम में यहां पर करेक्शन हो चुका है बिट्कोइन के पास भी अपना एक एवी रजिस्टेंस है जो कि बहुत अतक हमें 2016 के असपस का रिजेंबल कर वा रहा है अभी करेंटली बिट्कॉइन इस के असपस अटका है पिट हो सकता है कि हालविंग के पहले हमें 50K 48K तक बिट्कोइन देखने को मिले फिर इसका जो करेक्शन है वह वापिस जोन पर आ जाए 30,000 से 20,000 के रिंजिस के बीच में और हालविंग के बाद से हमें एक पैराबॉलिक ट्रेंड देखने को मिले जो क बिट्कोइन के अंदर एक और बुल रन देखने को मिलेगा अब यह सारे चर्ट दिखने का एक ही मतलब पर ताकि आप डिफ्रेंशेशन देख सकें और यह समझ सकें जो बिट्कोइन के अंदर जो चीजे हो रही है वह कहίνआ के rhyme कर रही है एक तरीका से इक तरीका सी का फॉर्मेशन दिखा रही है जिसके अंदर आप बहुत सरे क्लुस को find कर सकते हो और कहीशन के अपनी closure कर सकते हो बिट्कॉइन को लेके वहीप कर कर हम लोग के stock money lizard की बारे में बात करें तो pre-hall ku dakika जो दूसरे चार्ट के सबसे बात करिया तो यह और भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग चार्ट है क्योंकि आप पूछोगे कि कैसे में देड़ लाग डॉलर का प्राइस आप आजूम कर रहा हूं कि बिटकॉन इतना जा सकता है साइकल के अंदर तो अगर आप यह जहां से देगे यह बहुत significantly drop हुआ है क्योंकि obviously price का एक matter आता है लेकिन इस टाइम पर हम बात करें तो यह जो price है यह लगबख 32,000 के आसपास हमें पर cross होने वाली है और इससे हम यह expect करें कि market हमें कम से कम 3X और maximum 5X के returns यहां पर दे सकता है तो अब अगर आप इस value को इससे सब से compare करने की को ज़्यादा हो रहे है जिसके विश्यादा flow of money आने की गुंजाईश है तो यहां पर अगर हम 32,000 से बात करते हैं 5X होने की market के तो लगबख 1,60,000 का figure आता है जिसको कि अगर आप psychological level के साब से देखने के कोशिश करें तो psychological level 1,50,000 के आसपस आपको देखने को मिल जाता है क्य जितने भी ETF हैं इन सभी के approval date कहीने की March के आसपास आ रही है 24 March के आसपास जो कि इनके एक final deadline of dates है और यह चीज़ आप सोच के देखो कि April के अंदर halving है और final deadline जो है वो भी हमें आए देखने को मिल रही है जो date से Bitcoin halving है वो थोड़े आगे पीछे हो सकती है according to the block तो May, April और March इनके तीन महिने का time हाँ पर रहेगा जिसमें कि Bitcoin की halving हमें देखने को मिल सकती है और आप खुर सोच के देखो कि final deadline है या तो इनके उपर चीज़े हां होंगी या फिर ना होंगी और अगर आप इहां पर इनके देखने की कौन-कौन सी firms ने इसको apply किया हुआ है तो आप य sure ticket के बाद companies की बात कर रहे हैं तो Blackrock, Bitwise, Vanair, Wisdom Tree यह बड़े-बड़े points है जिसके बारे में आपको पहले भी बताया था तो लगबख 27 trillion का यह लोग capital लेके बैटे हैं अपने मतलब AUM के अंदर अब 27 trillion तो आना possible नहींगे लेकर उसमें से अगर यहां पर बहुत जदा नहीं सिर्फ हम कह सकते हैं कि almost almost 10-5% फैसा भी अगर हैं पर flow कर देते हैं तो भी market के अंदर 3-4 trillion dollar easily आप आ सकते हैं तो सारी company मिला के मैं यहां पर बात कर रहा हूँ क्योंकि अकिला Blackrock की 10 trillion dollar की asset यहां पर manage करता है अब आप खुल सोचके देखो कि March के असपर से इनके approvals हैं अगर वह approval मिल जाते हैं, halving पी उसे टाइम पर है, यानि कि market के अंदर सबसे पहली बात तो क्या, कि exchanges के पास supply नहीं है, market के अंदर अगर देखें तो फिछली halving से supply decline कर रही है, institutions यहां पर jump off करना चाहा रहे हैं, सारे की सारे बैठे हुए, तो आपको सोच सकते हैं कि bitcoin का price यहां कितना ज्यादा shoot up यहां पर कर सकता है, हो सकता है, बिटकॉन दो लाग भी चला जाए, it's totally depend, but मेरे जो figures निकाले हैं, उसे दो basis पर निकाले हुए, सबसे पहला अगर हम लोग इस वारे chart के according देखें, जहां पर की market की जो line है, याने 100 moving average उसकी basis पर क्या हो सकता है, तो भी हमे दो figures मिल रहें, 96,000 and 150,000, और दूसरा figure अगर हम बात करें, तो वो मिलता है, बिटकॉन के market cap के according, अगर आप last time देखें, बिटकॉन के market cap का, तो यह था 1.23 trillion dollar का, और अभी जो circulating supply या हम कह सकते है, total supply जो market में आ गई है, वो है 1.9, 19 million के असपास, जिसको कि अगर हम फिर से calculate कर करें, और मैं कहता हूँ कि अगर बिटकॉन का price, देर लाग डॉलर जाने वाला है, यानि 50,000 और इसमें इस value के को multiply करें, तो इसका total market cap बनता है, 2.9 trillion dollars का, अगर आप यह वाला market cap देखें, तो यह लगबक था 1.2 trillion, यानि कि अगर मैं इस वाले को divide करूँ 1.2 trillion से, तो लगबक 0.4X के असपास, या फिर आप इसको इस तरह भी देख सकते हो, कि अगर आप 3 trillion को divide करते हो, 1.2 trillion से, तो लगबक 2.5X मतलब जो गुना हम यह पर बोल सकते हैं, वो चीज़े हमें आप देखने को मिलेंगी, तो बिटकॉन के अंदर यहाँ पिछले high से उपर जाने क अगर बात करें, और market cap में Bitcoin को 3 trillion डॉलर जाना है, तो वहाँ से लगबक जो prices हैं, वो 32,000 से increase होगे, 1,50,000 डॉलर तक जा सकते हैं, 1,60,000 में वो 3.1, 3.2 trillion, क्योंकि तेखो exact market cap तो नहीं बताई जा सकती, थोड़ा बुद उपर नीचे रहेगा, जैसे यहाँ भी 1.2 trillion, 1.2. 2.3 trillion के असपर market cap गया था, तो 3.1, 3.2 trillion का market cap, Bitcoin यहाँ पर acquire करके चल सकता है, और total market cap के अगर हम बात करें, तो हम लगबक 5-7 trillion के बीच में, assume हम पर करके चल रहे हैं, तो अभी भी अगर आप सोचो कि क्या यह best time है, Bitcoin के अंदर जाने का, तो मेरे साब से तो देखो, Bitcoin के चुका है, जहाँ पर 100% का momentum market के अंदर आ चुका है, और अगर आज की value से भी हम last high तक भी बात करें, तो अलगबक 60% का momentum हम हम हालवी दर और जदा expect करेंगे कि Bitcoin के अंदर यहाँ पर देखने को मिले, और आने वाली जो हालविंग है, उसमें Bitcoin लगबक 48-50,000 तक price आ जाए, उ क्योंकि जब halving होगी, तो obviously बात है कि जो Bitcoin अभी यहाँ पर बन रहे है, वो सारे के सारे और कम हो जाएंगे, क्योंकि अभी की halving हम लोगों को होने वाली है 2024 के अंदर, उसमें 3.125 Bitcoin बनेंगे, जो कि अभी यहाँ पर 6.25 हर 10 मिलिट के अंदर बन रहे है, यानि कि इसके production के भी halving होने वाली है, और जितने बड़े-बड़े institute यहाँ पर बैठे हुए है, इनके अगर इन में से कोई भी 1-2-4 भी अगर अपूरूफ होगा है, जिसमें से BlackRock की बहुत ज़्यादा condition है, क्योंकि BlackRock ने अभी तक I think 175-195 application दी है, उसमें से 2 ही reject हुई है, तो आप सोच ल तो बिल्कुल भी opportunity miss मत करो, अगर आप crypto market में पहले चाहिए को opportunity miss कर चुके हो, तो एक मौका आपके पास फिर से यहाँ पर बनता है, एल्टकॉण पर किसी और दिन हम लोग बात करेंगे, लिकिन यह सापर वीडियो था बिटकॉण के उपर, बिटकॉण के बारे में आपको करें, subscribe side में देखे, notification bell को दबाएके, click करें, all के उपर, ताकि मेरा आने वाली सुब वीडियो के information प्रॉपर टाइम पर पास सकें, तो मैं मिलता आप से लिए अगली वीडियो के साथ, तो तो लिए, have a great day, and bye-bye.